सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्रियंबके गौरी नारायनी नमोस्तुते मां आपने पैगंबरों को जना है संसार आपके ही दमसी बना है मां ये ऐसा शब्द है जो जहां भी लग जाए वहां की खुबसूर्ती अपने आप ही बढ़ जाती है मां तो मां ही होती है चाहे वो खुद की मां हो या शक्ति स्वरूपा देवी मां हो और मा की पूजा तो इश्वर भी करता है क्योंकि इश्वर को भी मा ही जन्म देती है आज उसी मम्ता मई माता वैश्णो देवी की ये पावन कथा हम सुनेंगे जो इस बात का गवा है कि बेटे को जब भी परिशानी होती है मा जरूर दूर करती है जै जै वैश्णो मा वैश्णो मा सब की पालनहार वैश्णो मा सब की पालनहार परवतू पर प्यारा सजा है माता का दरवार वैश्णो मा सब की पालनहार वैश्णो मा सब की पालनहार वैश्णो मा सब की पालनहार वैश्णो के अंश से जनमी माता वैश्णवी कहलाई प्रकटी रत ना करके घर महल में बजी बधाई छोटी सी आयू में मा अलोकिक शक्ती पाई लोग लगे दर्शन करने विपदा सब दूर भगाई परवत उपर लगा समाधी रहती निराहार वैश्णो मा सब की पालनहार वैश्णो मा सब की पालनहार त्रेता युक में जब रावण और कुमकरण जैसे राक्षस धरती पर उत्पात मचा रहे थे उसी समय महाकाली महालक्ष्मी और महासरस्वती के तेज पुंज तथा विश्णू के अंश से राजा रतनाकर के घर एक बालिका का जन्म हुआ जिसका नाम वैश्णवी बड़ा वैश्णवी की तपस्या से खुश होकर सूर्य भगवान प्रकट होते हैं और एक दिव्य कमंडल देते हैं जिसमें से जो खाने की इच्छा होती बना बनाया मिल जाता था और वो खाना समाप्त भी नहीं होता था कर रही गोर तपस्या विश्णु का ध्यान लगाए स्वतह ही तूटी समाधी राम जी पास में आए वैश्णवी हरशित होके प्रभु श्री राम से बोली मेरे संग शादी कर लो राज वो दिल का खोली मुझे को भी प्रभु अपना बना लो सपना करो सकार वैश्णों मा सब की पालनहार वैश्णों मा सब की पालनहार वैश्णवी की बाते सुनकर श्री राम जी कहते हैं कि मैंने एक पत्नी व्रत धारण कर रखा है इस समय सीता मेरी पत्नी है हे वैश्णवी मैं तुम से शादी नहीं कर सकता लेकिन मैं दुबारा कलियुग में कलकी अवतार लेकर आऊँगा तब तुम्हारी मनो कामना अवश्य पूरा करूँगा तब तक तुम धर्ती पर रहकर वैश्णव धर्म का प्रचार प्रसार करो और कलियुग में धक्तों का कल्यान करो इतना कहकर श्राम जी चले जाते हैं और कुछ समय बाद भैरव नाम का एक दुष्ट शासक वैश्णव धर्म का विनाश करने लगता है और देवी से बैर करने लगता है तथा देवी मा के भंडारे में उन्हें अपमानित करने के लिए अपने बहुत सारे चेलों के साथ आकर उत्पात करने लगता है महा बलशाली भैरव काफी उत्पात मचाया बहुत सेले कर चेले वो भंडारे में आया माता ने दिव्यक मंडल अपने हाथों में उठाया सभी को भर पेट भोजन माता रानी ने कराया सभी को भर पेट भोजन माता रानी ने कराया चकित हो गया देख के भैरव मा का चमतकार वैशनों मा सब की पालनहार वैशनों मा सब की पालनहार मैशनों मा सब की पालनहार एक ही कमंडल से माने सब को भोजन करवा दिया और कमाल की बात ये है कि भोजन कम न पड़ा ये अद्भुच अमतकार देख कर भैरव दंग रह गया और वो वैशनों माता से शादी रचाने की बात सोचने लगा और अपने दूट से शादी रचाने का प्रस्ताव माता वैशनों के पास भेजा तब माता ने दूट से कहा कि भैरव शादी का प्रस्ताव भेज कर खोर पाप किया है जाओ उससे जाकर कह दो कि वो शान्त रहे वरना वो बच्च नहीं पाएगा अगर उसने दुबारा ऐसी हिमाफ़त की तो मैं उसे मृत्यू दंड दूँगी मैं भला उस जैसे राक्षस प्रविर्ती वाले इंसान के साथ शादी कैसे कर सकती हूँ शादी करना तो दूर की बात है मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकती हूँ तुम जाकर उसको साफ शब्दों में कह देना कि वैशनवी ने तुमें ये हिदायत दी है कि तुम दुबारा ऐसी गलती मत करना भैरव का दूद भैरव के पास जाकर माता वैशनवी की कही बाते कहता है जिसको सुनकर भैरव आग बबुला हो जाता है बुच्ची हुटा है ये अच्छा उसकन्या की इतनी हिम्मत जो मुझे ऐसा बोले मैं उसे नहीं छोड़ूँगा दूत की बाते सुनकर प्रोध में भैरव आया सेना को की आसु सजित वोरण का बिगुल बजाया युद्ध में बैरव का सिर माता ने काट गिराया माता गलती हुई मुझे से कटा हुआ सर चिल लाया माता गलती हुई मुझे से कटा हुआ सर चिल लाया माफ किया माने भैरव को माफ किया माने भैरव को पूझता है संसार वैश्नो मा सब की पालनहार वैश्नो मा सब की पालनहार अपने त्रशूल से माता ने भैरव का सर खाट दिया भैरव का कटा हुआ सर मा मा चिल ला रहा था और मम्ता मई माने भैरव को माफ कर दिया न सिर्फ माने भैरव को माफ किया बल्कि ये वर्दान दिया कि वैश्नो देवी की पूझा तब तक पूरी नहीं मानी जाएगी जब तक साथ में भैरो की भी पूजा नहो ऐसी ममता मई मा को कोटी कोटी प्रणाम है